Hello everyone, welcome to Target for IQ, myself Ravindra Kumar. तो बात करेंगे उत्तर प्रदेश अभियोजन अधिकारी परीक्षा की, यानी कि एपीओ की, और उसमें सामान्य हिंदी का जो भाग दो है उसके बारे में हम पूरी चर्चा करेंगे। पूरे सिलेबस पर आपको पॉइंट टू पॉइंट बताया जाएगा। तो पूरा वीडियो है, आपको यहाँ से कोई भी डाउट नहीं बचने का आपके हिंदी पेपर के रिगार्डिंग। तो पूरे वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, ठीक है। और इसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है आपकी तो कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। चलिए पूरे पाठ्यक्रम यानी कि हम संपूर्ण सिलेबस की इसमें जानकारी देख लेते हैं, क्या क्या आपका सिलेबस है, किस किस टॉपिक से क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, और आपका इसमें आपको ये तो पता ही होगा मेंस में आपके इसके मार्क्स ऐड होंगे। तो ये आपके लिए स्कोरिंग सब्जेक्ट बन जाता है। आप जितना इसमें स्कोर कर लेंगे, चूँकि आपका हंड्रेड मार्क्स का है, आपकी कोशिश ये रहनी चाहिए कि एट्टी प्लस आप इसमें कर लेते हैं, ठीक है। तो वो अदरवाइज़ जो आपके दूसरे सब्जेक्ट अगर उनमें बाई चांस वीक पोर्शन रहता है, वीक जोन रहता है आपका, तो यहाँ से इसमें आप बूम कर सकते हैं, ठीक है। और वैसे इतना हार्ड सब्जेक्ट नहीं है, बहुत ईजिली है, बस थोड़ा थोड़ा चीज़ों को समझना है। अदर सब्जेक्ट के कंपैरिजन में अगर आप हिंदी पर थोड़ा भी ध्यान देंगे तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। तो बात करेंगे इसमें पहला जो टॉपिक है वो आपका निबंध का है। निबंध एक हज़ार शब्दों में निबंध आपको लिखना है। इस बार जो निबंध होगा उस पर आपको प्रॉपर एक वीडियो बताया जाएगा पहले निबंध के बारे में ही, ठीक है, फिर आपको निबंध प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो इस बार बहुत चीज़ें आपको चेंजेस में देखने को मिलेंगी जो पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा होंगी, ठीक है। दूसरा टॉपिक है आपका गद्यांश का। अच्छा, निबंध जो हैं आपको वैसे तो पाँच से छः बताए जाते हैं, लेकिन एग्ज़ाम टाइम पे हम दो से या तीन निबंध ही रहने देते हैं। और उनमें से आपने देखा होगा जो प्रीवियस बैच भी कराए हैं आपके, यूके हों या बिहार के हों या राजस्थान सिविल जज के हों, तो वहाँ पर फाइनली जो दो तीन ऐसे आपको बताए जाते हैं वहीं से एक ना एक ऐसे आपको मिल जाता है, आप चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। गद्यांश आपको एक पैराग्राफ होता है पूरा, उसमें से संक्षेपण उसका छोटा रूप लिखना होता है। आशय जो मैंने ये अंडरलाइन जिसको कर दिया उसका आशय क्या है, शीर्षक उसके किसके बारे में उसका वर्णन किया गया है, वो सारी चीज़ें गद्यांश में हैं। पर्यायवाची की बात करें तो पर्यायवाची मतलब एक ही शब्द के आप इसको कह सकते हैं कि समानार्थी शब्द भी होते हैं पर्यायवाची, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक है पर्यायवाची का। फिर दूसरा है शब्द अर्थ और उनका वाक्य प्रयोग। ये थोड़ा आपका इसमें जो आपका UP APO MAINS में भी आपने किया होगा उससे अलग है थोड़ा, मतलब आपको शब्द दिए जाएंगे और उनका थोड़ा अर्थ आपको पता होना चाहिए, फिर वाक्य में उनको प्रयोग करना है। एक तो मुहावरा होता है, मुहावरा तो आपको कहावत दी जाएगी, एक टाइप की मुहावरा मतलब दिया जाता है और आप उसको वाक्य में प्रयोग करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक सिंगल शब्द दिया जाएगा इसमें आपका और उसका अर्थ लिखेंगे, उसका वाक्य प्रयोग करेंगे। बहुत ईजी है ये भी। नेक्स्ट आपका है विलोम शब्द। विलोम शब्द आपको पता ही है। विलोम शब्द मतलब विपरीतार्थक शब्द भी हम इसको बोलते हैं। मान लीजिए किसी भी शब्द का एक एक स्पष्ट अर्थ होता है और उसका विपरीत भी अर्थ होता है, तो वही क्या होता है, विलोम होता है।
नेक्स्ट आपकी वर्तनी है। वर्तनी में शुद्ध अशुद्ध करना होता है, शुद्ध ही आपसे पूछता है, अशुद्ध तो नहीं करवाता है, ठीक है। दिए गए वाक्यों को या शब्दों को शुद्ध रूप में लिखिए, इस टाइप से। सातवां जो आपका टॉपिक है, शब्द समूह के लिए एक शब्द होता है, शब्द समूह होता है और उसके लिए आपको एक शब्द लिखना होता है। जैसे जो कभी ना मरता हो या जिसे कभी मृत्यु ना आए, वो उसके लिए एक शब्द अमर होता है, ठीक है। इस टाइप से हम इसमें शब्द समूह के लिए एक शब्द भी चर्चा करेंगे। देखिएगा ये जहाँ पे कुछ वोकैब पार्ट है ना, ये सारे जितने भी हैं लगभग मुहावरे और आपका तत्सम तद्भव, शब्द समूह के लिए एक शब्द, ये तो आपके जैसे क्लासेस चलेंगी, हमारी लाइव क्लासेस चलेंगी, उसी में आपका डेली टू डेली रिवीजन भी होता रहेगा। इस बार आपको मैं बोल रहा हूँ कि बहुत चीज़ें आपको नई देखने को मिलेंगी, प्लस चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, बहुत एक तरीके से मॉडिफिकेशन भी देखने का मिलेगा बैच को। और उसमें आपको क्या होगा, डेली टू डेली कुछ चीज़ें आपको रिवाइज़ कराई जाएंगी, ताकि आपको भी लगे कि एकदम से वोकैब का हमको पीडीएफ दे दिया और वो आपके याद नहीं हो रहा, तो ऐसा नहीं होने का है, ठीक है। वोकैब आपके बैच के साथ साथ भी रिवीजन में चलती रहेंगी। फिर है आपका तत्सम तद्भव, मतलब तत्सम संस्कृत वाले और तद्भव जो उनका परिवर्तित रूप हिंदी में हो गया है। शुद्ध शब्द समूह के लिए एक शब्द तो आपका हो ही गया है। वाक्य का शुद्ध रूप लिखना होता है। मान लीजिए कोई भी वाक्य देते हैं कि आज से आपको हिंदी ये सर पढ़ाएंगे, तो वहाँ पर पढ़ाएगा लिखा हुआ होगा, तो एक मतलब ये है कि उसको शुद्ध करके लिखना है, ठीक है। मात्राओं की एरर देखने को मिलेगी, मात्राओं की गलती देखने को मिलेगी, कहीं पर आपको पूर्ण विराम, अपूर्ण विराम और कहीं पर बहुवचन के लिए बिंदी नहीं होगी, तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। बाकी हैं आपके मुहावरे और उनका प्रयोग हो गया, ठीक है। राजभाषा के बारे में आपका लेखन मांगता है दो सौ तीन सौ शब्दों में जितना भी, तो पूरी राजभाषा के बारे में आपको पीडीएफ दी जाएगी, उस पर एनालिसिस करके राजभाषा संबंधित आज जो भी है आयोग वगैरह, राजभाषा की पृष्ठभूमि, कॉन्स्टिट्यूशनल से रिलेटेड करके भी आपको ये चीज़ बताई जाएगी, ताकि राजभाषा हमारी जो हिंदी है, ना कि राज्य भाषा, राजभाषा है, ठीक है, और राष्ट्रभाषा भी नहीं है, तो इसमें भी आपको थोड़ा थोड़ा अंतर पता होगा तो ही आप इस पर लिख पाएंगे। पत्र, पत्र में आपका इसमें दोनों ही पत्र हमें करने पड़ेंगे बेसिकली, और देख लेंगे, लेकिन आपको इसमें दोनों पत्र करने ज़रूरी हैं, वो कोई सा भी पत्र आपसे पूछ सकता है, ठीक है। बाकी आपका कुछ चीज़ें इसमें जो बैच से संबंधित हैं वो भी जान लीजिए। बैच से संबंधित महत्वपूर्ण बातें, कुल कक्षाएं आपकी लगभग लगभग प-, बीस से पच्चीस होंगी, यानी कि ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव कक्षाएं होंगी आपकी, इसी के मिड में होंगी। और जो एवरी क्लास का टाइम होगा, मतलब एवरी टाइम ऑफ क्लास का, वो लगभग ड्यूरेशन जो होगी उसकी वो फोर्टी फाइव मिनट होगी, और रिवीजन भी होगा आपका, रिवीजन आपका वो कैश वगैरह का इसमें चलता रहेगा। सभी टॉपिक्स के आपको लिखित रूप में नोट्स मिलेंगे, कोई भी एज अ प्रिंटेड किसी बुक से उठा करके इधर उधर से कॉपी नहीं दी जाएगी। जैसे कि आपको पहले भी यही बैच कराया था UP APO MAINS का, आपने देखा होगा उसमें भी किस तरीके से आपको सारी चीज़ें कराई गई थी, ठीक है। फुल सिलेबस आपका पाँच टेस्ट इसमें फुल सिलेबस तो है ही, प्लस पाँच टेस्ट आपको इसमें इंक्लूड मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं आपके बैच में। और बाकी आप क्वेरी के लिए जो भी आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं वो हमारे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज या कॉल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बता दी गई हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम बैच को करेंगे। और बैच जो स्टार्ट होगा आपका वो भी डेट देख लीजिए, वो सेकेंड सितंबर यानी कि दो सितंबर से आपका बैच आरंभ हो जाएगा। ठीक है, आपकी क्लासेस इसमें आरंभ हो जाएंगी और सारी क्लासेस जो होंगी आपकी ऐप पर होंगी, Live classes वगैरह और नोट्स, ऑडियो लेक्चर सारी वो आपको टेलीग्राम पे मिलेंगी। जो क्लासेस हैं वो आपकी ऐप पर होंगी। ठीक है, तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप यहाँ पर दिए गए नंबर पर हमारे व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं। बाकी जो भी क्वेरी है वो आप कॉल करके या कमेंट में आप बता सकते हैं। Okay, thank you.